नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सबसे पहले जो टॉपिक देखने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है भारत में यूरोपियन कंपनियों का आगमन। दोस्तों, यूरोपियन कंपनियों से संबंधित महत्वपूर्ण सारे प्रश्न इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। और दोस्तों, यदि आप RO/ARO की परीक्षा देने के लिए जा रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको एक बार इस वीडियो को जरूर देखना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हमारे आज के पहले प्रश्न से। हमारा आज का पहला प्रश्न है, vasco de gama कालीकट पर किस वर्ष में आया था? तो दोस्तों, vasco de gama जो था वो एक पुर्तगाली था, ठीक है, और पुर्तगाली ही भारत में सबसे पहले आए थे। आधुनिक भारत की अगर हम बात करें तो दोस्तों, और ये किस वर्ष आया था? ये आया था चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों, ये सबसे पहले बीस मई, बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे को कालीकट पहुंचता है। और दोस्तों, यहाँ के शासक होते हैं राजा जमोरिन। जमोरिन दोस्तों इसका स्वागत करते हैं और ये भारत से, अ, व्यापार करने की इच्छा प्रकट करता है। और दोस्तों, भारत में ही जो भारत में ये अपने कारखाने लगाते हैं या अपनी व्यापारिक कोठियाँ स्थापित करते हैं, उसमें ये कालीकट, गोवा, दमन, दीव और हुगली इन बंदरगाहों पर अपनी व्यापारिक कोठियाँ स्थापित कर लेते हैं। ठीक है, तो दोस्तों हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चौदह सौ अट्ठानबे। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन नीला जल योजना यानी कि blue water policy से संबंधित है? तो दोस्तों, blue water policy से संबंधित कौन सा है इसमें? Fransisco de Almeida. इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है दोस्तों, फ्रांसिस्को, फ्रांसिस्को जो डी अल्मीडा था वो भारत में पहला पुर्तगाली वायसराय और गवर्नर बनकर आया था। ठीक है, और ये अपनी blue water policy के लिए फेमस था। blue water policy का मतलब है दोस्तों, जो पुर्तगाली थे उनकी समुद्र में पकड़ अच्छी थी। ठीक है, समुद्री यात्राओं की उनकी अच्छी खासी जानकारी भी थी। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A Francisco de Almeida. अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन? दोस्तों ये सेम क्वेश्चन है, संबंधित है, तो Fransisco de Almeida हम पीछे पड़ चुके हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मध्यकाल में सर्वप्रथम भारत से व्यापार संबंध स्थापित करने वाले कौन थे? तो दोस्तों अभी हम देख चुके हैं कौन थे, वो पुर्तगाली थे। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों कई बार ये परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है, यूपीपीसीएस प्री उन्नीस सौ नब्बे में भी आया है, नाइन्टी थ्री में भी ये पूछा गया था, दो हज़ार में भी दोस्तों ये प्रश्न आया है। ठीक है, और मेंस में भी दोस्तों यूपीपीसीएस दो हज़ार सात और चार में ये क्वेश्चन आया है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछता है सबसे पहले कौन आए थे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, vasco de gama भारत कब आया था? तो दोस्तों अभी हम पीछे पड़ चुके हैं, कब आया था? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में ये भारत आया था। अगला प्रश्न है, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? तो दोस्तों प्रथम वायसराय या गवर्नर कह लें, वो कौन था? Fransisco de Almeida था, जो कि अपनी blue water policy के लिए फेमस था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने vasco de gama का कालीकट में स्वागत किया था? दोस्तों अभी मैंने बताया था आपको इसका स्वागत कौन करता है, कालीकट का शासक राजा जमोरिन। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो दोस्तों भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? फ्रांसिस्को डी ओ सॉरी अल्बुकर्क। ठीक है, कौन था दोस्तों? अल्बुकर्क था। ठीक है, और इसे क्यों वास्तविक संस्थापक कहा जाता है? तो दोस्तों इसने पंद्रह सौ जो दस में था यहाँ बीजापुर, ठीक है दोस्तों, जो बीजापुर का सुल्तान था, ठीक है, आदिल शाह, उससे गोवा छीन लिया था। ठीक है, और इसकी ये उपलब्धि इसको वास्तविक संस्थापक के रूप में भारत में स्थापित करती है, इसलिए ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और इसने दोस्तों कई सारे काम किए थे भारत में, जैसे इसने भारत में पुर्तगालियों की संख्या में वृद्धि करने के लिए और स्थायी बस्तियाँ बसाने के उद्देश्य से इसने पुर्तगालियों ने इसने क्या परमिशन दे रखी थी कि जो पुर्तगाली है वो भारतीय महिलाओं के साथ विवाह करें, यानी कि विधवा पुनर्विवाह को इन्होंने परमिशन दे रखी थी। ठीक है, ताकि अपनी संख्या जो है यहाँ पर बढ़ा सकें। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में यूरोपियन शक्तियों के प्रवेश के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों चार ऑप्शन है हमारे पास। पुर्तगालियों ने चौदह सौ निन्यानवे में गोवा पर कब्जा किया था। दोस्तों पहले में ही हमको आंसर मिल गया, गोवा पर कब्जा कब किया था? पंद्रह सौ दस ईस्वी में। ठीक है, और दोस्तों ये किससे छीना था? ये बीजापुर के शासक थे आदिल शाही से, है ना, और कब छीना था? पंद्रह सौ दस में। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन है, अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम में लगाया, सही है। पूर्वी भारत में अंग्रेजी कंपनी ने सोलह सौ तैंतीस में उड़ीसा में पहला कारखाना लगाया था, दोस्तों ये भी सही है। ठीक, डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसियों ने सत्रह सौ छियालीस में मद्रास पर कब्जा किया था, ये भी सही है। तो ऑप्शन ए हमारा जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, पुर्तगालियों ने भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम दुर्ग का निर्माण किया था? तो दोस्तों ये पहला जो दुर्ग था, यह हम बोल रहे हैं पहली स्थायी फैक्ट, पहली जो अपनी कोठियाँ स्थापित की थी इन्होंने, या पहला दुर्ग जो स्थापित किया था वो किया था कोचीन में। ठीक है दोस्तों, कहाँ किया था? कोचीन में। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और कब किया था दोस्तों? पंद्रह सौ तीन ईस्वी में। ठीक है, और किसके द्वारा किया गया था? तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क के द्वारा किया गया था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किन यूरोपियों ने भारत में प्रथम साम, प्रथमतः सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किए थे? तो दोस्तों पुर्तगालियों ने किए थे। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी वह कौन सी थी? तो दोस्तों बंगाल में सबसे पहले जो की थी वो कौन सी थी? हुगली। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया था? तो दोस्तों ये किसने बनाया था? पुर्तगालियों ने। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कलकत्ता का संस्थापक था? तो दोस्तों कलकत्ता का संस्थापक किसे माना जाता है? जॉब चार्नॉक को माना जाता है। ठीक है, इसने कलकत्ता शहर की स्थापना की थी और तीन गांव थे दोस्तों, ठीक है, सूतानक्ती, कोलिकाता, ठीक है, और एक गांव और था, उन तीनों को मिलाकर इसने एक नया नगर बसा दिया जिसका नाम है कलकत्ता। ठीक है, और वो कौन था? जॉब चार्नॉक था, इसलिए इसे कलकत्ता का संस्थापक कहा जाता है। कलकत्ता किसने बसाया दोस्तों? जॉब चार्नॉक ने। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, लंदन में British East India company के गठन के समय भारत का निम्नलिखित में से कौन बादशाह था? दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में ये पूछा गया है। ठीक है, और इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा Akbar. ठीक, Akbar क्यों होता है दोस्तों? जो ईस्ट इंडिया यानी कि British East India company होती है, इसकी स्थापना दोस्तों पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में होती है। ठीक है, पंद्रह सौ निन्यानवे में होती है और उस समय जो भारत का शासक होता है वो Akbar होता है। ठीक है, लेकिन जब ये भारत पहुंचती है, जब सॉरी जब ये इनका जो है sir Thomas row, ठीक है, sir Thomas row ये जब भारत में आते हैं, हॉकिंस और थॉमस रो, तब तक इसका देहांत हो जाता है Akbar का। ठीक है, तो ये भी परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है कि ये जो पत्र लेकर आए थे, जो अनुमति पत्र लेकर आए थे, वो Akbar के नाम का लाए थे। ठीक है, और jhangir के दरबार में उसको पढ़ा गया था। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ, 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? ठीक है, तो दोस्तों ये कहाँ की थी? सूरत में। ठीक है दोस्तों, William Hawkins आया था सबसे पहले। ठीक है, ये सूरत में मुगल दरबार में साढ़े सोलह सौ आठ ईस्वी में पहुंचा, किंतु फैक्ट्री की स्थापना करने की इसने परमिशन मांग दी, मांगी थी, लेकिन ये सफल नहीं हो पाता है। ठीक है, और बाद में इनका सवाली का युद्ध होता है। ठीक है, और उस युद्ध में ये पुर्तगालियों को हरा देते हैं। इस बात से खुश होकर जो है jhangir इनको सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने की परमिशन दे देता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। East India company की प्रथम फैक्ट्री स्थापित की गई थी, तो दोस्तों कहाँ की गई थी? सूरत में।
ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को सवाली के स्थान पर हराया था? ठीक है दोस्तों, तो ये हराया था थॉमस बेस्ट ने। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, थॉमस बेस्ट ने पुर्तगालियों को सवाली के युद्ध में हराया था। अगला प्रश्न है, 1613 ईस्वी में अंग्रेजी East India company को कहाँ एक कारखाना स्थापित करने की अनुमति मिली? तो दोस्तों कहाँ पे मिली थी? सूरत में मिली थी, अभी बताया है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। British East India company ने बम्बई किससे लिया था? तो दोस्तों बम्बई किससे लिया था? ये लिया था पुर्तगालियों से। ठीक है, जो यहाँ के राजा थे, ठीक है, इंग्लैंड के, उनकी शादी होती है पुर्तगाल की राजकुमारी से और बम्बई इनको दहेज में मिल जाता है। अगला है, कर्नाटक युद्ध किन किन के मध्य लड़ा गया था? तो दोस्तों जो कर्नाटक युद्ध है ये अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में लड़ा गया था। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और जो कर्नाटक के तीन युद्ध होते हैं दोस्तों, प्रथम कर्नाटक युद्ध, द्वितीय कर्नाटक युद्ध और तृतीय कर्नाटक युद्ध। ठीक है दोस्तों, जो प्रथम कर्नाटक युद्ध होता है वो एक्सला शापेल की संधि से समाप्त होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित करना है। ठीक है, ये है दोस्तों। ठीक है, तो प्रथम कर्नाटक युद्ध जो है वो किसके साथ समाप्त होगा? एक्सला शापेल की संधि से अंत होता है। ठीक है दोस्तों, जो तृतीय कर्नाटक युद्ध है इसका अंत होता है पेरिस की संधि से। जो द्वितीय कर्नाटक युद्ध है दोस्तों ये निर्णायक नहीं रहा था, तो यानी कि अनिर्णायक था, तभी तो तीसरा हुआ था। और प्रथम मैसूर युद्ध की अगर हम बात करें तो इस युद्ध में ब्रिटिशर्स की हार होती है। ठीक है, हैदर अली जो होता है वो ब्रिटिशर्स को हरा देता है प्रथम मैसूर युद्ध में। तो इसका दोस्तों जो सही आंसर बनेगा, जो कूट बनेगा, वो हमारा बनेगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भारत में फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना निम्न स्थानों में कहाँ में से कहाँ लगाया? तो दोस्तों फ्रांसीसियों ने जो अपना पहला कारखाना लगाया था इन्होंने भी कहाँ लगाया था? सूरत में ही लगाया था। ठीक है, लुई चौदहवें के मंत्री थे लुई फोर्टीन्थ। ठीक है, लुई फोर्टीन्थ थे दोस्तों, इनके मंत्री थे कॉलबर्ट। इन्होंने सोलह में French East India company की स्थापना की थी, जिसे कंपनी देश इंदेश ओरिएंटलेस कहा जाता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। फ्रांसीसी East India company स्थापित हुई थी किसके शासनकाल में? तो दोस्तों ये हुई थी लुई फोर्टीन्थ के शासनकाल में। ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है? तो दोस्तों फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक अभी बताया था, ठीक है, कॉलबर्ट को माना जाता है। ये कौन थे दोस्तों? लुई फोर्टीन्थ के मंत्री थे।
अगला प्रश्न है, बंगाल में निम्न में से कौन सा कारखाना डचों ने स्थापित किया था? तो दोस्तों डचों ने जो कारखाना स्थापित किया था बंगाल में वो था चिनसुरा। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों डचों की बंगाल में जो पहली कंपनी थी वो पीपली में 1627 ईस्वी में लगी थी, ठीक है। और इसके कुछ दिनों बाद Dutch जो थे वो पीपली से बालासोर चले आए, लेकिन बाद में बंगाल में डचों का व्यापार सही ढंग से सोलह सौ तिरपन में शुरू होता है, ठीक है, जब इन्होंने चिनसुरा में अपनी कंपनी जो थी स्थापित कर ली, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न यूरोपियन शक्तियों ने भारतीय व्यापार में समय समय पर प्रवेश किया था, निम्न कूट से उनके प्रवेश का सही तिथिक्रम निर्धारित कीजिए। दोस्तों यानी कि हमको इनके, ठीक है, आने के क्रम में अरेंज करना है, ठीक। तो सबसे पहले दोस्तों कौन आए थे? पुर्तगाली आए थे, तो ये आ जाएगा सबसे पहले पुर्तगाली, ठीक है। इसके बाद दोस्तों कौन आते हैं? इसके बाद आते हैं Dutch. तो पुर्तगाली, Dutch, ठीक है, और उसके बाद फिर कौन आएंगे दोस्तों? अंग्रेज आएंगे, और उसके बाद फिर फ्रांसीसी। तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, यानी कि फोर टू वन थ्री, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? तो दोस्तों ये प्रसिद्ध क्षेत्र था बिहार, ठीक है, ऑप्शन ए जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित यूरोपियन में से कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए? तो दोस्तों सबसे अंत में ऑप्शन में अगर हम देखें तो इनके हिसाब से Dutch, इंग्लिश, पुर्तगाली, फ्रांसीसी, इनके हिसाब से सबसे लास्ट में आने वाले थे फ्रांसीसी। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। सबसे पहले पुर्तगाली आए, फिर Dutch आए, फिर अंग्रेज आए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर था? ठीक है, तो दोस्तों मुगल सम्राट के द्वारा नियुक्त बंगाल का जो अंतिम गवर्नर था उसका नाम था मुर्शीद कुली खां। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों मुगल सम्राट उस समय फर्रुखसियर था और फर्रुखसियर ने 1717 में मुर्शिद कुली खां को बंगाल का सूबेदार बनाया, ठीक है। इसकी दोस्तों मृत्यु के बाद इसका जो दामाद था इसका नाम था शुजाउद्दीन, ये बनता है बंगाल का सूबेदार, ठीक है। और इसको जो मान्यता दी थी वो उस समय मुगल सम्राट रंगीला, जिसको मोहम्मद शाह रंगीला के नाम से जानते हैं, उसने उसको परमिशन दे दी थी, ठीक है। तो ये जो स्वतंत्र रूप से बंगाल का नवाब बनने वाला था ये पहला शासक था मुर्शिद कुली खां, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में British प्रभुत्व को प्रारंभ किया? तो दोस्तों British प्रभुत्व को जो प्रारंभ किया था उसकी शुरुआत होती है प्लासी के युद्ध से, ठीक है। और दोस्तों ये जो युद्ध था ये 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को लड़ा गया था, ठीक है। इसको युद्ध ना कर कह करके केवल एक झड़प बोल दें तो भी सही है दोस्तों, ठीक। इसमें दोस्तों ये जो प्लासी गांव है, ठीक है, प्लासी जगह है, ये बंगाल के नाडिया जिले में पड़ती है, ठीक है। और इस युद्ध में दोस्तों क्या हुआ था, Robert Clive था, ठीक है, अंग्रेज की तरफ से, और इसने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को पराजित कर दिया। किसे पराजित कर दिया? सिराजुद्दौला को। दोस्तों पराजित क्यों हो गया? क्योंकि सिराजुद्दौला का जो सेनापति था, ठीक है, इसका नाम क्या था? मीर जाफर, ये अंग्रेजों से जाकर मिल गया, ठीक है, जिस कारण इसके युद्ध में हार हो जाती है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा प्लासी का युद्ध। सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव द्वारा परास्त हुआ था किसके युद्ध में? तो दोस्तों अभी बताया था प्लासी के युद्ध में। भारतवर्ष में British साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों भारतवर्ष में British साम्राज्य का संस्थापक Robert Clive को ही माना जाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है दोस्तों प्लासी का युद्ध मैदान कहाँ स्थित है? अभी बताया था दोस्तों ये कहाँ पर है प्लासी का मैदान, तो ये है आपके पश्चिम बंगाल में, ठीक है। पश्चिम बंगाल का कौन सा जिला है दोस्तों? नादिया या नाडिया जिला है, ठीक है। अगला प्रश्न है प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो दोस्तों यह लड़ा गया था सत्रह सौ सत्तावन में, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन इसकी सही डेट है। निम्नलिखित में से किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की थी? तो दोस्तों ये राजधानी स्थानांतरित की मीर कासिम ने, ठीक है। कहाँ ले गया था दोस्तों ये? मुर्शिदाबाद से मुंगेर अपनी राजधानी ले गया, ठीक है। अगला प्रश्न है सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को स्थापित किया था। तो दोस्तों सबसे अधिक निर्णायक कौन सा था? वो बक्सर का युद्ध था, ठीक है, जिसने पूरी तरीके से भारत में अंग्रेजों के प्रभुत्व को स्थापित कर दिया था। अगला प्रश्न है अंग्रेजी East India company द्वारा लड़े गए निम्नलिखित युद्धों में से कौन सा सर्वाधिक निर्णायक था? दोस्तों यही प्रश्न पूछा गया है, बक्सर की लड़ाई थी वो, ठीक है। और बक्सर का युद्ध दोस्तों कब हुआ था? तो ये हुआ था 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इंग्लैंड की East India company की भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता मानी जाती है। तो दोस्तों ये जो प्रथम सैन्य सफलता मानी जाती है वो बक्सर के युद्ध से मानी जाती है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बक्सर का युद्ध जब भारत में हुआ था तो उस समय भारत के यानी कि जो दिल्ली के शासक थे वो शाह आलम सेकंड थे। ये उत्तर मुगल काल में हम पढ़ सकते पढ़, पढ़ेंगे, ठीक है, शाह आलम सेकंड।
अगला प्रश्न है, बंग, बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? ठीक है, तो दोस्तों उस समय बंगाल का नवाब कौन था? मीर कासिम। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, बक्सर की लड़ाई के समय। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस, जिस एक शासक ने East India company को दीवानी प्रदान की थी वह कौन था? तो दोस्तों वह थे शाह आलम सेकंड। ठीक है, कौन थे? शाह आलम सेकंड। दोस्तों जो इलाहाबाद की दूसरी संधि होती है 1765 में, ठीक है, 1765 में जो संधि होती है इसमें शाह आलम को अंग्रेजी संरक्षण में ले लिया जाता है, ठीक है, और उसे इलाहाबाद में रखा जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इलाहाबाद की संधि के बाद Robert Clive ने मुर्शिदाबाद का उप दीवान किसे बनाया था? तो दोस्तों ये बनाया था मोहम्मद रजा खान को। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, उस फ्रांसीसी सेनापति का नाम बताइए जो 1760 के वांदीवाश के युद्ध में पराजित हुआ था। तो दोस्तों किसे पराजित किया था? काउंट the लाली को। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वांदीवाश के युद्ध जो कि 1760 में हुआ था, ठीक है, किसने किसे हराया था? तो दोस्तों ब्रिटिशर्स ने फ्रांसीसियों को हराया था। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसने भारत में अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किया है? तो दोस्तों सर्वाधिक विरोध अंग्रेजों का किन्होंने किया है? मराठों ने किया है। ठीक है, ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। I hope दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों इसी प्रकार के अन्य वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।